Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप अपने बालों की हेल्थ को सुधारना चाहते हैं, बालों को झड़ने से रोकना चाहते हैं, बालों को मजबूत करना चाहते हैं, घना काला शाइनी करना चाहते हैं, और अगर मैं ये बात करूं कि जिस तरह से साउथ इंडियन लेडीज के बाल बहुत ज्यादा घने काले शाइनी होते हैं, उस तरह से अगर आप अपने बाल करना चाहते हो तो आज का रेमेडी बहुत यूजफुल है। वैसे तो देखिए मेरे सभी रेमेडीज बहुत आसान होते हैं। अगर आप रेगुलर किसी भी रेमेडी को बिल्कुल उसके पीछे पड़कर अगर अपने बालों पे यूज करते हो तो आपके बाल वैसे ही बहुत हेल्दी हो जाएंगे। और मैं आपके साथ हमेशा रेगुलर ही बेहतरीन रेमेडीज लेकर आती रहती हूँ, जिससे कि जो भी आपको कन्वीनियंट हो, जो आपको आसान लगे, आप यूज कर सकते हैं। इसी तरह से आज का हेयर पैक भी है। बालों को मजबूती, शाइन, हेल्थ देने के साथ साथ बालों को जड़ों से काला करने का भी काम करेगा। अगर आपके प्रीमेच्योर ग्रेइंग का प्रॉब्लम है, बहुत ही कम उम्र में बाल सफेद होना शुरू हो गए हैं, तो इस पैक के एप्लीकेशन से वो भी धीरे धीरे आपके बाल काले होने लग जाएंगे। सबसे पहले लीजिए लोहे का बर्तन। लोहे का बर्तन लेना मैंडेटरी है, जरूरी है, ना हो तो आप दूसरा भी यूज कर सकते हो। उसमें डालिए दो चम्मच आंवला पाउडर। आंवला पाउडर एक बेसिक इंग्रेडिएंट है जो मैं अपने हेयर पैक्स में यूज करती हूँ बालों को काला और हेल्दी रखने के लिए। साथ में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई पाउडर बालों को लस्टर और शाइन देता है, बालों को मजबूती देता है। साथ में मैं ऐड करूंगी इसमें एक चम्मच रीठा पाउडर। यानी मैंने तीनों चीजों का पाउडर लिया है, आंवला, रीठा और शिकाकाई का। और रीठा डालने से हमारे जो बाल है नेचुरली बहुत अच्छे क्लीन होते हैं। जो लोग शैम्पू से बचना चाहते हैं उनके लिए रीठा बहुत अच्छा रहता है। साथ में अभी मैंने रिसेंटली आपके साथ शेयर किया था अलसी का जेल बनाने का एक प्रोसेस कि किस तरह से आपको अलसी का जेल बनाना चाहिए, फ्लैक्स सीड्स का जेल बनाना चाहिए। जो लोगों को एलोवेरा जेल सूट नहीं करता उनके लिए बड़ा अच्छा रहता है, तो आप वो वीडियो भी जरूर देख सकते हैं। और साथ में मैंने लिया है ये एक या दो दिन पुराना दही है, थोड़ा सा खट्टा दही है। खट्टा दही बालों की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। जिन लोगों को डैंड्रफ का समस्या रहती है, बालों में बहुत ज्यादा इचिंग रहती है, मौसम कुछ भी हो बालों में पसीना आने की वजह से बाल बहुत ज्यादा इचिंग होता रहता है, उनके लिए दही बहुत अच्छा है। दो चम्मच मैंने दही इसमें डाला है। आपके पास अगर लस्सी हो तो आप लस्सी का यूज भी कर सकते हो, छाछ जिसको बोला जाता है। अब आप इन सब चीजों को मिक्स कीजिए और एक स्मूथ कंसिस्टेंसी का आपको पेस्ट बनाना है। पानी मैं इसमें ऐड नहीं कर रही हूं, लेकिन अगर आप अलसी का जेल यूज आप नहीं करना चाहते या आपके पास बना हुआ नहीं है तो आप इसमें एलोवेरा जेल भी डाल सकते हो। लेकिन मैं प्रेफर करूंगी कि आप एक बार मेरा वो वीडियो जरूर देखें जिसमें मैंने घर पर अलसी का जेल बनाया है। एलोवेरा जेल भी कई लोगों को सूट नहीं करता और अच्छा रहता है जब आप प्लांट वाला डालें, लेकिन अगर आप प्लांट वाला यूज नहीं कर रहे हो, मार्केट का यूज कर रहे हो, तो हो सकता है कि उसकी वजह से कई बार बहुत लोगों को हेयर फॉल भी होने लगता है।
तो इसलिए मैंने प्रेफर किया आज अलसी का जेल डालना। इससे बालों को शाइन मिलती है, हेल्थ मिलती है, बाल घने होते हैं, मजबूत होते हैं, गंजे सर पे बाल उगते हैं अलसी की वजह से, फ्लैक्स सीड्स की वजह से। और ये जेल बनाना है भी बड़ा आसान, बहुत इकोनॉमिकल भी होता है। तो इसलिए मैं इस आज के हेयर पैक को पानी के साथ नहीं घोल रही हूँ, दही और इस जेल के साथ ही एक स्मूथ कंसिस्टेंसी का पैक बनाऊंगी। और जितना मैंने आपको कटोरी में दही दिखाया था वो सारा दही मैंने यूज कर लिया और पाँच छह चम्मच मैंने इसमें अलसी का जेल डाला है। अब इस तरह से आप देखिए स्मूथ कंसिस्टेंसी बनकर रेडी हो गई है। अब इसको आप आधे एक घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ दीजिए। अगर आप चाहो तो आप इसको ओवरनाइट भी छोड़ सकते हो, क्योंकि हमने खटास यूज की है और लोहे का बर्तन है तो वो एक आयरन का रिएक्शन हो जाएगा, जिस वजह से ये जो पैक है एकदम काला हो जाएगा। लेकिन आप अगर इसको बालों की सिर्फ हेल्थ के लिए लगा रहे हो तो एक डेढ़ घंटा बहुत है। बालों को काला करने के लिए लगाना चाहते हो जड़ों से तो आप इसको ओवरनाइट भी छोड़ सकते हो। ये देखो एक घंटा छोड़ने के बाद आप देख सकते हैं वॉल्स जो है वो काली हो गई हैं और ये जो पैक भी है वो एकदम डार्क कलर का हो गया सिर्फ एक घंटा छोड़ने से ही। तो मैं इसको बेसिकली बालों की हेल्थ के लिए अप्लाई कर रही हूँ और इसको जो एक प्रॉपर्टी है प्रीमेच्योर ग्रेइंग से बचाएगा ये, वो तो ये वैसे ही बचाएगा। तो आप इसको अच्छे से मिक्स कीजिए और आपका एक ये पैक रेडी है अप्लाई करने के लिए। अब आप एक क्विक से एक रिकैप देख लीजिए। अलसी का मैंने जेल बनाया था, इस तरह से बनाया था। देखिए कितना सारा ये जेल निकल के आ गया था, बहुत ही इकोनॉमिकल, बहुत ही सस्ते में बन जाता है। इसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आ, मैं कमेंट सेक्शन के फर्स्ट कमेंट में भी इसका लिंक लगा दूंगी, आप जरूर देखिएगा कि जेल घर पर कैसे बनाना है। अब चलिए पैक अप्लाई करते हैं। आप साफ सुथरे बालों पर एक दिन पहले मैंने बाल धोए हुए हैं और जड़ों पे मैं इस पैक को अप्लाई कर रही हूँ। वैसे भी मुझे अपने बालों पे ना दही से रिलेटेड पैक्स लगाना बहुत अच्छा लगता है। बाल इससे बहुत अच्छे स्मूथ हो जाते हैं, मैनेजेबल हो जाते हैं। जैसे कि मैंने अपनी काफी वीडियोस में बताया है कि मेरे बाल जो है काफी ज्यादा वेवी और कर्ली हैं, तो उनको मैनेजेबल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए इस तरह की चीजें अगर हम यूज करते हैं तो नेचुरल कंडीशनिंग मिलती है बालों को। अच्छे से अपने पूरे सिर में आप जड़ों पे इसको अच्छे से अप्लाई कर लो और आप इसको अपनी हेयर लेंथ पे भी अप्लाई कर सकते हो, टिप्स पे भी अप्लाई कर सकते हो। अच्छा, आप किसी भी उम्र के हो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। मेन हो, विमेन हो, बच्चे हैं पंद्रह सोलह साल के हैं, बीस साल के हैं, तब भी इसको लगा सकते हैं। आपको शैम्पू करने की जरूरत नहीं है इस पैक को धोने के लिए, क्योंकि हमने इसमें रीठा यूज किया है और रीठा से बाल वैसे भी अच्छे से साफ हो जाते हैं, वो एक नेचुरल शैम्पू का काम करता है। तो इस पैक को आपको जब वॉश करना है तो नॉर्मल पानी से वॉश करना है। अगले दिन ऑयल लगा के एक घंटा छोड़ने के बाद ही आप शैम्पू कर सकते हैं। और शैम्पू भी माइल्ड यूज करा करें, हार्श केमिकल वाले शैम्पूज को मत यूज करें। और देखिए लगाते लगाते भी देखिए कि किस तरह से काला ये होता जा रहा है धीरे धीरे। तो इस तरह से जब आपको लगे कि पूरी तरह से ये अप्लाई हो गया है तो आप एक बन बना लीजिए और इसको एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए। अच्छा, मैंने इसको ना हाथों से लगा लिया तो बाद में ना नेल्स थोड़े से ब्लैक हो जाते हैं, तो आप चाहो तो आप ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हो। नेल्स और जो टिप्स है वो काले हो जाते हैं। तो ये देखिए, बस अब इसको मैं छोड़ती हूँ एक से डेढ़ घंटा और उसके बाद बालों की हेल्थ, बालों की चमक, आप इसको करके देखो, बहुत अच्छी है। एक चीज और मैं क्लियर करना चाहती हूँ, जिन लोगों को साइनस का प्रॉब्लम रहता है या फिर दही अगर सिर पे सूट ना करता हो, बहुत ज्यादा कोल्ड रहता हो, तो आप दही को अवॉइड कर सकते हैं। आप सिर्फ जेल से घोल सकते हैं या फिर हल्के से वार्म वाटर के साथ भी घोल सकते हैं। अगर आपको भी अपने बाल चाहिए हेल्दी, मजबूत, घने और उनको आप जड़ों से हमेशा के लिए काला रखना चाहते हो तो इस रेमेडी को जरूर ट्राई करो। स्टार्टिंग की उम्र से ही 15-20 साल से ही शुरू कर दीजिए, उससे क्या होगा कि आपके 100 साल तक भी बाल सफेद नहीं होंगे। I hope मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो चलिए लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।